हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। ये website आपने पक्का देखी होगी, olx नहीं देखी होगी तो एटलीस्ट सेट तो देखा होगा, पुराना जाएगा तभी तो नया आएगा। तो बेसिकली क्या होता है, इसमें हम लोग फ्लिपिंग करते हैं, अपना पुराना जो भी आइटम होता है आप उसे सेल करते हो, जिस किसी को उसकी रिक्वायरमेंट होती है वो ले लेता है। इस तरह की website होती है, इस तरह की quikr हो गई, olx हो गई, काफ़ी तरह की website होती है। बट आजकल लोग इसमें नया आइटम भी सेल करने लगे हैं। तो इस तरह की website कैसे बनाते हैं, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। इस website को बोलते हैं classified website, ठीक है, इस कैटेगरी को बेसिकली बोलते हैं। तो कैसे बनाएंगे इस website को, चलिए देखते हैं। तो उसके लिए हमें जो स्क्रिप्ट चाहिए उसका नाम है laraclassified web application। काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, तो इसको आपको चाहिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वंस आपके पास एप्लीकेशन आ जाए, आपको आना है hosting पे। hosting पे आने के बाद आपको अपने फाइल मैनेजर में जाना है और फाइल अपलोड करनी है। जो इसके स्क्रिप्ट है आपको वो अपलोड करनी है। मेरे केस में मैं इसको सब डोमेन में सेटअप कर रहा हूँ, तो मैं डेमो फोल्डर होगा उसमें अपलोड करूँगा। आपके केस में जो भी है आप उसमें अपलोड करेंगे। तो कुछ फाइलें पहले से, तो इनको हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं और यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पे जाके जो हमारी फाइल है उसको हम अपलोड अपलोडेशन पे लगा देते हैं। तो यहाँ पे वो अपलोड होने लगी है। जब तक ये फाइल अपलोड हो रही है तब तक हम लोग क्या करेंगे, एक डाटाबेस बना लेंगे, ठीक है। तो डाटाबेस पे जाएंगे, मैनेजमेंट पे जाएंगे, हम डाटाबेस का नाम दे देते हैं। तो हमारे केस में डेमो टू है और क्रिएट पे क्लिक कर देंगे। अराउंड 200 MB की फाइल है तो एक दो मिनट लग सकते हैं, depending on hosting and internet speed. तो हमारी फाइल अपलोड हो चुकी है, तो हम इसे एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। तो जो भी आपका फोल्डर का नेम है आप वो डाल देंगे, अगर डायरेक्ट तो डायरेक्ट आप इसे एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। और बाय the way हम इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो बनाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लग रहा है या मेरे बाकी वीडियो इंटरेस्टिंग लग रहा है तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करिए, तो मोटिवेशन मिलता है और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने के लिए। एंड किस तरह की आप website चाहते हैं कि आपको सिखाया जाए तो आप उसे कमेंट में मेंशन कर सकते हैं, तो हम उसे बनाएंगे, ठीक है। तो उसमें सभी फाइलें यहाँ पे आपकी आ चुकी है। अब आपको क्या करना है, जो आपका डोमेन है वो आपको खोल लेना है। तो मेरा डोमेन है, सब डोमेन है तो डेमो से नाम से मैंने खोला। अब यहाँ पे आ जाएगा आपकी साइट, तो अपन यहाँ पे दे देते हैं olx, ठीक है। साइट का जो भी स्लो-, स्लोगन है आप वो दे दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे अपना नाम दे देंगे, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे आप अपना ईमेल एड्रेस दे दीजिए। तो यहाँ पे हम डेमो सिंह के साथ चलते हैं, ठीक है। जो भी आपको पासवर्ड देना है वो आप यहाँ पे दे दीजिए, ठीक है। तो हम यहाँ पे ये पासवर्ड सेट कर देते हैं और यहाँ पे हम नेक्स्ट, अब मेल वगैरह अगर आपको S M T P configure करना है तो एस एम टी पी आप कॉन्फ़िगर यहाँ से कर देंगे, जो भी मेल जाएगा। वैसे नॉर्मली बाय डिफॉल्ट कॉन्फ़िगर हो जाता है, इन केस इशू हुआ है तो आप इसे कॉन्फ़िगर कर दीजिए। यहाँ पे जाने के आप डालेंगे लोकल होस्ट, देन आपका यूज़र नेम, जो भी आपने अभी डाटाबेस का नेम बनाया था उसको as a user name database name डाल देंगे। एंड यहाँ पे जो भी आपका पासवर्ड आपने सेट किया था आप उसे डाल देंगे एंड नेक्स्ट करेंगे। बाकी दोनों ऑप्शन को आप ब्लैंक छोड़ देंगे। सेटअप डाटाबेस पे क्लिक करेंगे। कॉन जॉब के लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है कैसे कॉन्फ़िगर करना है। बेसिकली आपको इसे कॉपी करके जाके कॉन जॉब के ऑप्शन में इसको पेस्ट कर देना है। तो अभी के लिए इसे स्किप करेंगे, नेक्स्ट पे फिनिश पे क्लिक करेंगे।
और ये आपकी वेबसाइट रेडी हो गई। तो बाय डिफ़ॉल्ट कुछ कैटेगरी, सब कैटेगरी है यहाँ पे आएगा, लोकेशंस आएंगी। अब जैसे मैं यहाँ पे हूँ तो मुझे यहाँ पे अगर अपना कुछ भी मैं सर्च करता हूँ तो देखिए सिटी ऑटोमेटिकली आ जाएगी क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी कंट्री सिलेक्टेड है। तो अब बेसिकली मुझे इसे लॉगिन करना है। पहले हम लोग बात करेंगे बैकएंड साइड की, ठीक है। तो बैकएंड साइड में क्या करना है, स्लैश आपको डालना है एंड एडमिन डाल देना है। तो कुछ इस तरह का लॉगिन इंटरफेस आ जाएगा। तो जो भी आपने पासवर्ड बनाए थे, हमने क्या बनाए थे, डेमो सिंह बनाए थे, तो हम अपने यहाँ पे डिटेल्स डाल देंगे और लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। तो कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप latest listing, latest user, user statistics सब कुछ आ जाएगा। अब बात करते हैं सबसे पहले ऑप्शन, हम नीचे से बात करना चाहें तो नीचे से बात कर सकते हैं। तो बात करते हैं सेटिंग्स। सेटिंग्स में, जनरल सेटिंग्स में जाने के एप्लीकेशन सेटिंग में जो भी आपको लोगो चेंज करना है वो आप चेंज कर सकते हैं। हाँ, देन आपको डार्क मोड अनेबल करना है उसको आप अनेबल कर सकते हैं, डेटिंग फॉर्मेट अनेबल कर सकते हैं। देन आपके पास ऑप्शन है स्टाइलिंग का, ठीक है। सबकी जो कलर, कलर ऑप्शन होते हैं ब्रांड के अकॉर्डिंग होते हैं, तो जो भी आपका कलर का ऑप्शन है आप उसको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेट कर सकते हैं। देन लिस्टिंग में, जैसे कि यहाँ पे लिस्टिंग करेंगे हम लोग, तो यहाँ पे लिस्टिंग फॉर्म में क्या मल्टी स्टेप फॉर्म है। पहले आप, अ, क्या प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं, किस कैटेगरी में सेल करना चाहते हैं, वो ऑप्शंस हो गए। देन कितना आप लिस्टिंग में कितनी फ़ोटोज़ आप अपलोड कर सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट, वो आप यहाँ पे डालेंगे। कितनी लिस्टिंग पर यूज़र अलाउ है वो आप यहाँ पे डालेंगे। कितनी डिस्क्रिप्शन की लेंथ होगी वो आप यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। तो ये सभी ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अपनी अपनी लिस्टिंग को आप देख सकते हैं। हाँ, अलाउ गो, आप, गेस्ट को पोस्ट लिस्टिंग अलाउ है, आप अलाउ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे रिव्यू आपको अनेबल करना है एडमिन बाई, तो आप इसे अनेबल कर सकते हैं। जो भी आपको ऑप्शन करने हो, आपको इमोजी का ऑप्शन देना है टाइटल में तो आप अनेबल कर सकते हो। तो ये अपनी अपनी पर्टिकुलर प्रेफरेंस पर डिपेंड करता है कि क्या ऑप्शन आपको देना है, ठीक है। आपने जो भी ऑप्शन अनेबल कर दिए, सेव एंड करेंगे तो आपके वो ऑप्शन ऑटोमेटिकली अनेबल हो जाएंगे, ठीक है। देन यहाँ पे ऑप्शंस और भी तो हम यहाँ से बात कर लेते हैं। तो आपने लिस्टिंग कर ली, लिस्टिंग के बाद आता है पैकेज। तो क्या होता है, अगर आपको मोर देन आपको ज़्यादा लिस्टिंग करनी है तो आपको पैकेज लेना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी तो बेसिक पैकेज फ्री है, हाँ, प्रीमियम पैकेज लेंगे तो जो आपकी लिस्टिंग है वो बढ़ जाएगी, ठीक है, कि आप पर मंथ सौ लिस्टिंग कर पाएंगे। अब आप बेसिक पैकेज में पर मंथ आप पचास लिस्टिंग कर पाएंगे, अगर आप चाहो तो पाँच कर सकते हो, दस कर सकते हो, अकॉर्डिंग टू आप अपनी अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे पैकेजेस बना लेंगे। तो जो, जो भी पैकेज आप बनाना चाहें वो बना सकते हैं, बहुत ईजी है। ऐड न्यू पैकेज पे सब पैकेज पे क्लिक करना है, पैकेज का नाम देना है, तो हम यहाँ पे सिल्वर नाम दे देते हैं, ठीक है। इसी को कॉपी कर देते हैं, जो भी प्राइस देनी है वो दे दिया। अभी हम यहाँ पे यूएस करेंसी हम जो भी यूज़ कर रहे हैं वो हम इसे चेंज कर सकते हैं, जो हम जनरल सेटिंग ऑप्शन है हमारे पास, ठीक है। लिस्टिंग कितनी करनी है, मैंने पाँच ही देनी है, पर डॉलर ज़्यादा है तो फिर हम इसको पाँच सौ पचपन कर देते हैं, ठीक है। ठीक है, कितनी इमेजेस अलाउ है, क्या डिस्क्रिप्शन अलाउ है, ये आपने किया थोड़ा और सेव पे कर दिया, तो आपका एक और पैकेज आ गया, देखिए, ठीक है, डेढ़ डॉलर, जीरो डॉलर, नौ डॉलर। तो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे पैकेज बना सकते हैं। देन प्रमोशन में ऑप्शन आता है, कि पर जैसे कोई सी लिस्टिंग को आपको फीचर लिस्टिंग करनी है तो उसका आप क्या चार्ज करेंगे, तो वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। अगर कोई प्रीमियम चार्ज करता है तो उसका हम सेवन फिफ्टी डॉलर चार्ज करेंगे उसके अकॉर्डिंग, जिसमें आप आपका जो टाइम होगा वो सात बार सात दिन के लिए टॉप पे रहेगी, जिसमें आप दस पिक्चर तक डाल सकते हैं, ठीक है। जिसमें आप फेसबुक एड्स वगैरह भी अलाउ कर सकते हैं या एक दिन के फेसबुक एड्स चलाएंगे, इस तरह से आप सेट कर सकते हैं। देन इसके बाद आता है यहाँ पे हम हम कैसे पेमेंट करेंगे। तो एक ऑप्शन है एडवर्टाइजमेंट, आप गूगल एड्स रन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत जगह ऑप्शन है, तो जो भी आपका गूगल एड्स का कोड है आप वो यहाँ पे डाल सकते हैं। तो एक इनकम सोर्स आ गया आपका सब्सक्रिप्शन, एक इनकम सोर्स हो गया आपका गूगल एड। अब आता है पेमेंट गेटवे। सब्सक्रिप्शन है तो पेमेंट गेटवे भी होगा, ठीक है। तो हम सेटिंग्स में जाएंगे, हमारे पास पेमेंट मेथड है, यहाँ पे हमारे पास ऑप्शंस है। तो अगर हमें कोई मैनुअल पेमेंट गेटवे बनाना है तो हम वो भी बना सकते हैं, पर अभी हमारे पास यहाँ पे सिर्फ पे, पेपाल का ऑप्शन है, ठीक है। तो ये ऑप्शंस हो गए, हमने यहाँ पे सेट कर लिया। अब आते हैं लिस्टिंग पे। तो लिस्टिंग में सबसे इंपॉर्टेंट है कैटेगरी, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट आपको काफ़ी सारी कैटेगरीज यहाँ पे मिलती है। ऐसे ऑटोमोबाइल्स में जाता हूँ मैं, तो यहाँ पे आपको जो भी इमेज लगानी है आइकन वो लगा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हो गया। अब मैं इसी में लिस्टिंग पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करूँगा तो इसके अंदर के सब कैटेगरी भी है। अब ये मोटरसाइकिल है पर मुझे एक बाइक कैटेगरी सब कैटेगरी बनानी है, तो मैं क्या करूँगा, ऐड न्यू कैटेगरी पे क्लिक करूँगा, ठीक है। और मैं यहाँ पे नाम दे दूँगा बाइक, ठीक है। यहाँ पे नाम दे दूँगा बाइक। यहाँ पे कोई आइकन चूज़ करना हो तो मैं चूज़ कर सकता हूँ, मैं अभी घड़ी चूज़ कर ले रहा हूँ, आप देख लीजिएगा, ठीक है। और सेव एंड बैक पे क्लिक कर दिया तो मेरी एक सब कैटेगरी बन गई है यहाँ पे बाइक, देख सकते हैं। अब मुझे इसके अंदर ही बनाना है तो मैं इसके अंदर ही बना सकता हूँ। इस तरह से आपकी लिस्टिंग बन जाएगी। जो भी पिक्चर्स अपलोड होंगी वो आपको यहाँ पे सब दिखेंगी, ठीक है। आपको लिस्टिंग करनी है, मुझे लिस्टिंग करनी है एज ए एडमिन तो तो मैं यहाँ से कर ही सकता हूँ। अदरवाइज हम लोग क्या कर सकते हैं, जो बाहर से लिस्टिंग आएगी वो यहाँ पे अप्रूव हो जाएंगी। तो कैसे, हम अपने डोमेन पे जाएंगे, कुछ इस तरह का ऑप्शन दिखेगा, तो हम एक बाइक ले लेते हैं, कोई भी इमेज बाइक की ले लेते हैं। Okay, that's one looking good, ठीक है। तो हम इसकी इमेज को सेव कर लेते हैं। हमने यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, हमने ऑटो सेलेक्ट किया, देन उसमें बाइक कैटेगरी सेलेक्ट करी, ठीक है। ठीक है, बाइक को हम कॉपी कर लेंगे एज ए डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो हमने यहाँ पे अपना डिस्क्रिप्शन डाल दिया। अब ये ब्रांड का ऑप्शन कहाँ से मिलेगा, कस्टम फील्ड में जाएंगे, यहाँ पे देखिए कार ब्रांड्स आ गए। तो इस तरह से यहाँ से आपको जो भी बनाना है कि बहुत सारी इसकी कंडीशंस होती है, वहाँ से आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी के लिए हम ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेते हैं, ईयर ऑफ रजिस्ट्रेशन, हाँ ये जैसे ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, यहाँ से आप बना सकते हैं। फ्यूल टाइप क्या है, वर्किंग आवर्स क्या है, ठीक है। तो देखिए इस तरह से आप यहाँ पे जो भी चीज़ सेट करना चाहें सेट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो हमने सेलेक्ट किया, जैसा एक रैंडमली कुछ भी पहला ऑप्शन है जो है वैसे सेलेक्ट करते चलते हैं, ठीक है। अभी हमने वहाँ पे करेंसी हमने यूएसडी सेलेक्ट करी थी, बाय डिफॉल्ट इंडिया है तो यहाँ पे आईएनआर आ गया, तो वहाँ पे भी आप आईएनआर इजीली सेलेक्ट कर सकते थे, ठीक है। तो हमने इसको सेलेक्ट कर लिया दिल्ली में, ठीक है। अब यहाँ पे अपनी डिटेल्स डाल दी हमने, ठीक है। जैसे डेमो डिटेल्स डाल दी, ठीक है। तो we have to mention is right number, ठीक है। अब आपको फ़ोटो अपलोड करनी है, तो जो हमने फ़ोटो डाउनलोड की थी हमने फ़ोटो ले ली, सबमिट पे क्लिक किया, ठीक है। तो हमारी यहाँ पे लिस्टिंग हो गई, ठीक है। यहाँ पे जाएंगे हम अपनी लिस्टिंग में जाएंगे तो देखिए यहाँ पे दिख गई। बट ये ऑटो अप्रूव क्यों हो गई? क्योंकि हमने सेटिंग्स में ऑटो अप्रूव गेस्ट डाला था, अनेबल किया था, जो दो सेटिंग हमने अनेबल करी थी इसलिए अनेबल हो गई। तो इस तरह से आपकी लिस्टिंग अगर, अगर आप नहीं डालते, आप अप्रूवल के लिए नहीं अनेबल करते, तो आपको वो लिस्टिंग यहाँ पे दिखती, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास वेरिफिकेशन कोड का भी ऑप्शन है। ये कैसे वर्क करता है? ये ऐसे वर्क करता है। यहाँ पे हमारे पास एस एम एस सेटिंग के ऑप्शन है, ठीक है, जिसके थ्रू आप यहाँ पे अपने एस एम एस वेरिफिकेशन को अनेबल यहाँ से आप कर सकते हैं। तो जो भी आपके पास गेटवे है, एस एम एस गेटवे, हाँ, इन दोनों में से उस गेटवे की आप यहाँ पे की डाल देंगे और आपका S M S gateway work हो जाएगा। तो जिस किसी ने जो नंबर डाला है वो वेरिफिकेशन यहाँ पे हो जाएगी। तो इस तरह से यहाँ पे लिस्टिंग आएगी। अब इसे कोई प्रीमियम करेगा तो प्रीमियम करने पे प्रीमियम का यहाँ पे पे करने का चार्ज आ जाएगा। जब हमने पैकेज को भी अनेबल नहीं किया इसलिए हमें दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप पूरी एक ओला जैसी वेबसाइट बना सकते हैं, OLX जैसी वेबसाइट बना सकते हैं। और उस वेबसाइट का बेनिफिट क्या है, अगर आप इसको सिटी लेवल पे भी चलाते हैं और गूगल एड्स भी लगाते हैं तब भी आप एक काफ़ी अच्छा रेवेन्यू आप अर्न कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ छोटा सा वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।